नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चीर परीचित दोस्तु पस्तित हूँ आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्तो पूर्ण चाहनकारी को ले करके जी हाँ आप सभी जानते हैं कि जब भी हमारे जोडों में दर्द हो जाता है तो बहुत सारी परिशानियों का हमें सामना करना पड़ता है और खास करके बढ़ती उम्र के साथ ही समस्या हो ही जाती है आज कल ये एक आम समस्या बन गई है किसी के घुटनों में किसी की पीठ में किसी की बैकबोन की प्रोब्लेम बहुत सारी लोगों को दर्द की समस्या रहती है जोडों की तो कैसे हम इन से निजात पा सकते हैं क्या क्या सावधानिया रखनी चाहिए क्योंकि किन गलतियों की व इससे में हो सकता है काफी समय बैठे रहने से सफर करने से या उम्र बढ़ने से हमारे घुटने अकड़ जाते हैं या दर्द करने लग जाते हैं जिसे हम जोडों का दर्द या ज्वाइंट पेन कहते हैं कभी-कभी घुटनों के दर्द की वजह से पूरा पैर दर्द करने रगर खाने लग जाती है इससे सूजन दर्द एठन उत्पन होती है आईए जानते हैं सबसे पहले तो जोड़ों के दर्द के कारण के बारे में हड्यों में मिनरल यानि की खनीज की कमी का होना अर्थराइटिस साइटी का काल्टिलेज का घिस जाना खून का कैंसर होना उम्र हड्यों और जोड़ों के दर्द के लक्षनों के बारे में जानते हैं चलने, खड़े होने, हिलने डोलने और यहां तक की आराम करते समय भी दर्द होना सुजन और क्रेप्टिस चलने पर या गती करते समय जोडों का लौक हो जाना जोडों का कड़ापन खास कर सुबह में या यह पूरे दिन रह सकता है मरोड, वेश्टिंग और फेशिकुलेशन अगर बुखार, ठकान और वजन घटने जैसे लक्षन हो तो कोई गंभीर अंदुरूनी या संक्रामक बिमारी हो सकती है आपको डॉक्टर से बात करनी चाहिए, अब हम आपको वो नुस्खे बता रहे हैं जिसके सहारे आप अपने जोडों के दर्द से छुटकारा पा सकते हैं सबसे पहले तो हल्दी और अदरक की चाय, हल्दी और अदरक दोनों ही एंटी इंफ्लामेंटरी गुणों से भरपूर होते हैं और ये दोनों हमें जोडों के दर्द से भी छुटकारा दिला सकते हैं दो ग्लास पानी आपको इसके लिए चाहिए होगा, आधा चमच अदरक पाउडर चाहिए होगा और आधा चमच हल्दी पाउडर चाहिए होगा आपको आप शहद भी ले सकते हैं मिथा के जगा पर चीनी न डाल करके उसकी जगा पर आप इसमें शहद का प्रयोग करें ये नुस्खा बनाने की विधी जान लेते हैं हम दो ग्लास पानी को उबाल लीजिए और उसमें आधा चमच हल्दी और अधरक पाउडर डाल लीजिए और इस मिश्रण को 10-15 मिनट तक आग पर रहने दीजिए इसके बाद इसमें आप शहद भी डाल सकते हैं और इस काड़े का आनंद आप दिन में दो बार ले सकते हैं एक दिन में दो बार सेवन करेंगे तो आप देखेंगे कि आपके लिए बहतर रिजर्ट नजर आने लगे हैं और कुछी दिनों में रिजर्ट आपके सामने होंगे इसके बाद है दूसरा उपाय मालिश से जोडों के दर्द का इलाज मालिश करने से जोडों के दर्द को आराम मिलता है मालिश लहसुन के तेल, सरसुन के तेल या नारियल के तेल से हलके हाथों से करना चाहिए लहसुन से जोडों के दर्द का इलाज कैसे करेंगे आये जानते हैं लहसुन की 10 कलियों को 100 ग्राम पानी एवं 100 ग्राम दूध में मिला कर पकाएं पानी जल जाने पर लहसुन खाकर दूध पीने से दर्द में लाब होता है 250 मिली लिटर दूध एवं उतने ही पानी में दो लहसुन की कलियां एक एक चमच सोट और हरर तथा एक एक चमच दालचिनी और छोटी इलाइची डाल कर पकाएं पानी जल जाने पर वहीं दूध पी जाएं आपको लाब होगा लहसुन की दो कलियां रोज सुबह खाली पेट खाएं सरसों के तेल में लहसुन की कलियां डाल कर भून लें और दिन में दो बार दर्द प्रभावित हिस्से पर इसका लेप लगाएं तथा मालिश करें इससे इस विधी से आपको बहुत लाब प्राप्त होगा आपके जोड लाल मिर्च पाउडर का प्रयोग जिहां जोडों के दर्द के इलाज के लिए लाल मिर्च का भी प्रयोग किया जाता है लाल मिर्च का पाउडर भी जोडों के दर्द से रहात दिला सकता है आपको एक कप नारियल के तेल को गर्म करने के बाद उसमें दो चमच लाल मिर्च पावडर के डाल दीजिए और इस मिश्रण को दर्द से प्रभावित जगह पर 15-20 मिनट लगा कर रखिए ये वीध आपके लिए काफी लावदाई साबित होगी जिहां इसके अलवा निरगुंडी से जोड़ों के दर्द का इलाज निरगुंडी के पतों का दस से 40 मिलीलीट रस लेने से अथवा सेकी हुई मेथी का कपरचन चून 3 ग्राम सुबह शाम पानी के साथ लेने से वात रोग में लाव होता है यह मेथी वाला प्रयोग घुटने के वात रोग में भी लावदायक है साथ में वजराशन करें तो आपके लिए और ज्यादा लावकारी साबित होगा जी हां दोस्तों देखा आप सभी ने हम आप सभी के लिए जो आज और शधिया लाए थे यह जोडों के दर्द से रिलेटर थी क्योंकि आप बहुत सारी लोगों को इसके समस्या होने लगी है तो आप इससे छुटकारा पाना चाहते हैं तो यह आपके लिए बेहद ह ही सस्ती सुलब यानि के आसानी से मिल जाने वाली हों में ड्रेमेडिज हैं जिनके सहारे आप अपने जोडों के दर्द को बाय बाय बोल सकते हैं तो यह थी आज की हमारी जानकारी आप सभी के लिए अगले एपिसोड में हम आप सभी से जोड़ेंगे एक और बेहद ही महत नमस्कार दोस्तों